चलिए स्वसाइटी में हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं हम स्वसाइटी में चैप्टर कर रहे हैं उसका नाम है वेस्टन आइडिलोजी इस वेस्टन है यह नाम सुनकर के कि ऐसा नहीं है कि हमारे कंसर्ण की चीज़े नहीं हम यहाँ पर कैपिटलिजम को सोशलिजम को और इनकी उत्पत्ती के पीछे के आधारों को बहुत खूबसूरती से समझ रहे हैं काल मार्क्स ने विचार किन आधार पर रखे हम उन आधारों को समझ रहे हैं जीवन और भव इसी से सुधारा जा सकता है हम इसलिए समझ रहे हैं कल हमने आपको बहुत खूबसूरती से यह समझाना चाहा कि अगर हम इन आइडिलोजी को पढ़ना चाहते हैं तो हमें यह मानना पड़ेगा कि 19th century के जिस revolution के दौर की मैं बात करता हूं जिस समय में sociology की एक विकास हुआ जन्म हुआ उसके पहले के वो जो 300-400 वर्ष जिसमें लगातार कई करांतिया हुई चाहे वो वेग्यानी करांती थी जिसे हम enlightenment कहते हैं चाहे राजनीतिक करांती थी जो फ्रेंच revolution था और चाहे आर्थिक करांती थी जिसे की हम industrial revolution कहते हैं हमें इस दौर को समझना होगा उस में हमने जब enlightenment का टॉपिक कल शुरू किया था तो मैं कभी भी यह नहीं चाहता था कि आप कुछ चीजों को एक blockchain की तरह ही अपनी body में feed कर ले कि लोग enlightenment के phase में ज्यादा reason हो गए logical हो गए visionary हो गए और वो critical analysis करने लगे जब हम चीजों को ऐसे सीख लेते हैं तो हम आधार परा कभी जब ऐसा होगा तो वो किस कारण से होगा तो उसके लिए हमने इसको पीछे से पोहत अच्छे से trace किया हमने इस line को ही पकड़ा था कल आप मुझे प्लीज टीजिए हमने इस line को पकड़ा था जो पहले वाली line थी emergence of radically new ways of thinking तो मैंने आप से पूछा था कि यह new ways of thinking क ही हमने बताया कि यह जो एलिएज है जब मैंने यह कहा कि जो एनलाइटेन्मेंट का ऐस envy समझ में और उसके पहले हमने पढ़ा तो फिर क्या था डार के जेस थी है कि नहीं तो हमने देखा कि किसी पिछले से परिवर्तित हो करके नहीं आ बहुत ही इकम समय में, बहुत ही कम समय में, complete transformation हुआ है, इस वज़ा से हमने उसे revolution की संग्या दी, हमने उसे revolution consider किया, इसके तहत यह जो line हमारे सामने थी, emergence of radically new ways of thinking, हमने new ways of thinking में यह बात की, कि यह वो समय था, जिस समय में thinking में rationality को जगा मिली, thinking में reasoning को जगा मिली, critical analysis को जगा मिली, लेकिन इसके कारण क्या रहे, कब person unreasoned था, कब वो irrational था, कब वो illogical था, वो समझा हमने, हमने dark ages के context में से detail में understand किया, हमने आपको trace करके दिया कि ऐसे समाज परिवर्तित होता है, यह कारण हो जाते हैं कि यह कितना prosperous Roman Empire, complete dark ages में जाकर के खत्म होता है, जब आर्थिक हालात, अंतरराश्ट्रेस तरपर हमारे exchanges of goods and services and ideas, जब trade and commerce और political system change होता है, जब religion को base बनाया जाता है for the exploitation, for a particular classes of society, और majority of the masses सफर करते हैं, हमने इन सभी context में चीज़ों को बहुत खुबसूरती समझा, आज हम आगे बढ़ा लेते हैं इस चीज़ को, तो actually में enlightenment का phase, जागरिती का दौर, इसे आप re-innocence, जिसे हम re-nascence कहते हैं, या re-awareness का phase कह सकते हैं, पुनर जागरिती का दौर, तो किस चीज़ को पुनर जागरित करना चाहते हैं, आप the classical Roman era, तो लगबग 1000 वर्षों के बाद, वैसे exact time इसका 1353 से 1553 है, 1350 से 1550, the phase of re-nascence या phase of enlightenment है, लेकिन हम जब बात कर रहे हैं, तो हम यह कहेंगे, जब यह पूरी तरह से नर्चर हो जाता है, पूरी तरह से डेवलप हो जाता है, तो हम 17th, 18th century शब्दे यहां पर use करते हैं, इसके beginning में आप 1350 से trace कर सकते हैं, इसको boost मिलेगा जब तुर्क जीत जाएंगे East Roman Empire को 1453 में तुरकिश victory के साथ, और यह पूरी तरह से विक्सित होता है, 17th, 18th century यानि की 1601 से 1700, then 1700, 1701 से 1800, आई बास समझ में, इस तरह से यह इस दौर में पूरी तरह से culminate कर जाएगा, अप हम यह देखते हैं कि इस समय में चीजें बदल जाती हैं, और आप Classical Roman Empire को, Classical Roman Era की glory को दोबारा अचीव करना चाहते हैं, और उसी achievement में सबसे महतपूर्ण चीज यह हो जाती है, कि human being जो है, वो center of the universe हो जाता है, what do you mean by the center of the universe? Human, जब आप किसी भी चीज की reasoning की बात करते है, rationality की बात करते है, rational thought की बात करते है, logics की बात करते है, तो main aspect यह है कि इस दौर का सबसे महतपूर्ण का concept यह था, कि जो human है, वो free है, free for what? Free to think, human सोचने के लिए मुक्त है, और जब वो सोचेगा, तो ideas develop होंगे, उसके यह जो ideas हैं, यह society के सामने present किया जाएंगे, तो यह social platform पर आएंगे, societal platform आप इसे कह सकते हैं, और जैसे ही यह social platform पर आएंगे, तो इनका critical analysis होगा, क्योंकि जो बाकी के सारे लोग हैं, वो भी तो free हैं to think, they are also free to think, so definitely, if they are free to think, तो यह freely इस idea का analysis करेंगे, free from any bias, free from any prejudice, ultimate that analysis you can call a critical analysis, it is a kind of constructive analysis, यह एक तरह का constructive criticism होता है, क्योंकि आप जब इस तरह से unbiased character के साथ, यानि कि किसी भी तरह की partiality ना रखते होए, किसी के प्रती धुकाव ना रखते होए, आप किसी idea का analysis करते हैं, तो आप उस idea को और चार चांद लगाते हैं, आप उसे और बहतर करते हैं, उसकी कमियों को दूर करते हैं, rectify करते हैं, इस वाज़ा से यह जो analysis आपने critical manner में किया, यानि कि यह जो आपने criticism दिया, यह criticism इस idea को और बहतर तयार करेगा, so that criticism is a constructive criticism, it is a constructive criticism, but when you are biased, when you are partial, when you are not impartial, you are partial, you are biased, and you are prejudiced, then you are doing analysis, और आप कह रहे हैं कि यह critical analysis है, no, it is not the critical analysis, आप हो सकता है सामने वाले के प्रती कोई बैर रखते हैं, कोई वैमनस से रखते हैं उसके प्रती, आपका उसे कोई इर्शा है, या आपको समस्या है, या वो idea, आपके idea के विरुद्ध idea है, सिरफ इसी वज़ा से आप उसका खंडन कर रहे हैं, तरक क्या धार पर खंडन होना चाहिए, आई बात समझ में, तो इस तरह से सभी फ्रीट है, to think, तो वो they are analyzing the idea, कि वो idea सही है कि नहीं, सही होने का अर्थ यहाँ पर क्या है, सही होने का आर्थ यह है कि जो human है, उसके मताबिक अगर देखा जाए, तो वो idea है कि नहीं मतलब अगर आप इस समय की बात करें, तो यह important हो गया कि यह जो particular nature है, प्रकृति है, इस प्रकृति में बहुत से resources हैं और इन सभी resources का जो purpose है, वो human की betterment है, और human की betterment के लिए हमें resources को exploit करना है, और जब resources को exploit करना होगा, तो naturally आपको technology की जरूरत होगी, आपको कई तरह की techniques की जरूरत होगी, आपको कई तरह के production के factors की जरूरत होगी, क्योंकि फिर आप कुछ produce करेंगे, तो means of production या factor of production हम होने कहते हैं, तो आपको land की need होगी, आपको labor की need होगी, आपको energy के sources की need होगी, यह सारी चीजों की need होगी, तो when you are going to exploit something, इसके इलावा, आपको relationships, यानि की production factors के साथ-साथ, you have to consider production relations also, की काम बाटा कैसे जाएगा सब के बीच में, किसका क्या संबन्ध है, काम से produce होए product को बेचने पर जो कीमत आएगी, वो किसमें कैसे बटेगी, यह सारी चीजें, raw material कौन arrange करेगा, land और labor को कौन arrange करेगा, यह सचा production relations, इन सब चीजों पर विचार होगा, जब आप यह consider करते हैं, कि nature में resources हैं, और resources human की betterment के लिए हैं, उसके लिए हमें resources को exploit करना होगा, और exploitation के लिए यह सब चीजें हमें चाहिए, इन सब चीजों की आवशक्ता है, और ऐसे में जो चीजें produce हों, उन production का benefit human तक पहुंचे, इस तरह से यह ideas विखसित होते हैं, चाहे फिर वो पानी की बात कर लें, चाहे मिनरल्स की बात कर लें, खेती बाड़ी की बात कर लें, चाहे किनी industrial products की बात कर लें, यह सब ideas इसके इर्दगिर्द घूमते चले जाएंगे, कि wealth का क्या importance है, उन्जी का क्या महत्व है, capital का क्या महत्व होता है, किस तरह से labor के काम करवाना है, labor कैसे organize होनी चाहिए, production किस process के तुरू होनी चाहिए, उसको कैसे बेजना चाहिए, better way में market कैसे काम कर सकती है, government का इसमें क्या role होना चाहिए, government को intervention करनी चाहिए, market में की नहीं, state क्या होता है, state का क्या role है, तो इस तरह से बहुत से सवाल आएंगे, many ideas are there because human free हुआ to think, आप सोच सकते हैं, और बाकी फिर आपकी सोच के उपर भी सोच सकते हैं, तो critical analysis जब आता है, तो जिसने idea दिया वो भी bound है, कि उस idea में इन चीजों को ध्यान में रखना है, reasoning को, logics को, rationality को, otherwise उसके ideas unreasoned, irrational, illogical हो करके ठुकरा दिये जाएंगे, क्योंकि वो ideas हो सकता है, कि better way में society का purpose, serve ना करें, यानि कि वो human की betterment की और ना जा रहे हैं, आईबा समझ में, वो idea scientific concept की बात नहीं करते हैं, मतलब, वो idea परमानित idea नहीं लगते, वो idea वहभारिक नहीं लगते, वो idea proven से नहीं लगते, वो idea फिर से किसी ना किसी divine character पर रिलाय करते नजर आ रहे हैं, वो idea फिर से किसी non-terrestrial body, यानि कि कोई celestial body के आशिरवाद पर नजर आ रहे हैं, उनमें शमता नजर नहीं आती, idea जो है, वो incapable सा लगता है, क्योंकि idea human में capability नहीं देख रहा, idea capability किसी और में देख रहा है, तो ideas में, मे यह capability होनी चाहिए थी, कि वो capability human के अंदर देखे, only human can change the life of human, that is a system, but उसके लिए human को बहुत सारे dimensions में expand करना पड़ेगा, dimension of knowledge है, science है, dimension of material development है, जिसमें कि आपको technology के और आना है, equipments बनाने है, tools बनाने है, factory setups लगाने है, so you have to grow in many dimensions, आपको कही dimensions में grow करना है, when you are able to do this, ultimately you can change the human, you can change the society, so ले देखर कि अगर हम बात कहें, तो हर चीज का विचार जो है, उस विचार के केंदर में जो है, वो मानव था, human was the center of every thinking, was the center of everything, human ही इस दौर में, knowledge का producer हुआ, और human ही इस दौर में, knowledge का consumer भी हुआ, मतलब I am actually producing the idea, suppose me, I am here, I am actually producing the idea, मैंने या idea produce कि, look this is a coal, और मैंने ये देखा है कि इस coal को अगर हम burn कर रहे हैं, इसमें एक burning capacity है, इसके अच्छी खासी heat efficiency है, इसको अगर हम burn करते हैं, तो हम जब water को boil करते हैं, और उसमें से जब steam create होता है, तो steam एक pressure से, छोटी छोटी conduits के माध्यम से आगे ले जाया जा सकता है, और उस pressure से turbines घुमाई जा सकती है, और अगर एक बाद turbines घुमेंगी, तो हम gear और lever की मदद से, हम बहुत सारी machines को manual के बजाए, हम mechanical mode में ले आएंगे, machine के द्वारा operate कर सकते हैं, I am the producer of this idea, and ultimately, I will consume this idea, मैं ही उस knowledge को produce करने वाला और मैं ही वो machine चलाऊंगा, मैं ही उस machine का lab उठाऊंगा, मैं ही ऐसी buses पे चलूँगा, मैं ही ऐसे ships पे चलूँगा, मैं ही उन refrigerator इन से, तो इस समय में अमूमन scientist जो हुआ करते थे, वो जिन सिधानतों को इजाद करते थे, वो उन सिधानतों को खुद पर धारन करकर के आपक या वी इट एनिफिंग वो आपका efforts करता है नजर आएगा, एक्चुल में human ही ideas produce कर रहा है, ideas are not given, ideas were not given by the divinities, यह कि नहीं God के द्वारा ideas नहीं आ रहे हैं, कि नहीं religious books में से नहीं आ रहे हैं, यह ideas exploration से आ रहे हैं, यह ideas nature को understand करने से आ रहे हैं, और यह exploration यह understanding orthodox नहीं है, यह puritan नहीं है, यह blindly किनी religious यह sacred books पर बेज़ नहीं है, यह exploration और यह understandings of nature, यह well established proven phenomena's पर बेज़ हैं, यह reasoned हैं, यह logical हैं और यह rational हैं, इन्हें again and again same method को follow करके परमानित किया जा सकता है और जब जब यह उसी method के वाया कहीं पर भी apply की जाएगी, यह वही result yield करके देगी, it is a scientific thing, यह scientific है, आईवा समझ में, it is not like a चमतकार, एक बार हो गया तो हो गया, this is a file, this is a LPG, और इसको इस regulated amount में आप निकालते हैं, तो यह एक तीली से जल जाती है, gas cylinder से, और हम gas cylinder में इसको fill कर सकते हैं, और इतने दिनों तक यह चलेगी, यह किसी भी घर में लगाएं, यह कभी भी कहीं भी लगाएं, वो same outcome ही आपको देगी, because वो एक well established process से आई है, एक phenomenon से आई, it is a scientific thing, यह कोई चमतकार नहीं है कि एक बार आग जली है, और सारे अब बैठ हैं इंतिजार में कि दुबारा कभी जलेगी कि नहीं, ओके, it is not like this, human is capable to do that, to produce such things, to produce such knowledge, and human is capable to produce such knowledge again and again, so यह एक ऐसा world create हो रहा है, जिसमें human हर विचार का केंद्र है, human center है universe का इस समय में, universe यहाँ पर multiple thoughts को कहा गया है, multiple production processes को, multiple activities को कहा गया है, और human ही यहाँ पर ideas का producer है, knowledge का producer है, और human ही knowledge का consumer है, और ideas का consumer है, human is everywhere, तो humanistic period है यह, period क्या है, humanistic in the sense कि humanism promote हुआ, humanism promote हुआ, art of nature promote हुआ, nature, भैते हुई नदिया, नदियों में potential है, नदियों में potential है, विद्य उत्पन करने का, बिजली उत्पन करने का, नदियों में जीलों में और बड़े-बड़े समुद्रों में potential है, पानी के जहाज एक जगह से दूसरे जगह ले जाने का, आज भी आप देखें हमारे घरों में अमूमन पेंटिंग लगी रहती है एक तट है उस पर पाम के ट्रीज हैं दूर से शिप आ रहा है देखिए कितना स्ट्रॉंग बना है हमारे जीवन में कल्चर हम आज भी इन चीजों को इमेजिन कर रहे हैं शिप हो गया या फिर दूसर बन रही है कि लोहार बैट करके कूट रहा है चीजें और वो कुछ बना रहा है यह आपको म्यूजियम से मिलेंगे इसके इलावा नहीं घरों के लिए यह नहीं क्योंकि यह इमेजिनेशन को कैच नहीं कर गए गई यह चीजें कैच नहीं कर गई लेकिन आप नोटिस दोड़ते हुए कई सारे घोड़ों की फोटो नजर आएगी इस तरह से बहुत सी चीजें इमेजिनेशन को कैच कर गई इस समय में आई वास समझ में आसपेक्ट इस कि यह दोर इस तरह से डेवलप हो रहा है नेचर को आप इस तरह से इमेजिन कर रहे हैं जीलों का महत्व ब्रिक्षों का महत्व उस मैनर में जर्नों का महत्व उस मैनर में समुद्र और नदियों का महत्व उस तरह से हुआ तो चाहे विंची की पेंटिंग्स हो या किसी की भी हो आपको इस समय में यह चीजें नजर आएंगी कि प्रकृती में भी एक एक कॉपरेशन है प्रकृत विदाउट पार्टिस्पेशन लेबर को कोपरेट करना पड़ेगा और के साथ वर्कर को एंप्लॉयर के साथ हाना पड़ेगा तो फिर चीजें प्रड्यूस होती हैं तो यू आप्ज तो इस तरह से यह दौर है तो यह लाइन है यहां पर है human being at the center of the universe rational thought central feature हो गए human being का human being सभी विचारों का केंदर हुआ और human being के केंदर में क्या है rational thoughts ओके आप हर प्रोसेस हर थिंकिंग हर आउटकम का center है और आपका center है rational thought मैंने अभी बताया आप यह आइडिया और नॉलेज के producer हैं और आप ही उसके consumer भी है fully human being producer and user of all knowledge हुए fully human यहां इस समय में concept developed हुआ कि only सिर्फ और सिर्फ वो person ठंड है यार करो इसको बंद है इससे पर पड़ेगा क्योंकि हमने cut कर दिया है ना पैसेज है ओके नव पैसेज कट तो वहां से कुछ भी नहीं आएगा फार्च मिनट फील करिए फिर अगर होगा तो कर देंगे आगे समझो तो वही उसी को full human माना fully developed माना जो rational thinking रख सके जो analysis critically कर सके जिसके पास reasonings हों जो चीजों को logic के अधार पर करता हो तो उन्हीं को fully human माना जाएगा जो लोग यह नहीं कर पाए उन्हें माना गया कि human के characters में यह persons deficit है यह human नहीं है पूरी तरह से तो उनको savage कहा गया जैसे कि आप अमूमन नोटिस करेंगे the tribal communities तो जब भी आप देखेंगे इन सिद्धान्तों से ओथ प्रोथ enlightenment की भावनाओं से भरे हुए यूरोपिय जब industrial revolution के घोड़े पर सवार हो करके पूरे विश्वभर में आ रहे थे जैसे भारत में आए और यहां पर शाशन किया colonialism आया यहां पर तो आपने ideology नहीं देखी अंग्रेजों की क्या थी जो भी इंडियन्स के जो थौट थे यानि कि जो faith system है धर्म को ले करके जो भी रीती रिवाज थे जो भी मानेताएं थी इनकी आम समाज की और इसके इलावा जो आदिवासी समाज है उनका जीवन यापन और उनका रहन सेइन डहंग और उनकी मानेताएं European के लिए यह सभी अन्सिवृळाईजद थे Europeans के लिए यह सभी के सभी savage हैs European के लिए यह सभी के सभी inhuman की तरह है इन savage लोगों को नि ऑनीदाइज गोगों को पहले तो पावर से कंट्रोल करना पड़ेगा तो बूट फोर्स का यूज करना पड़ेगा और इन्हें कंट्रोल में रखना पड़ता है तो यही तर्क लंबे समय तक ब्रिटिशर्स ने दिया कि अभी आप योग्ये नहीं हुए हैं कि ब्रिटेन की लोकतंत्र प्रणाली टेस्ट वो प्रेफरेंसेज वो रैशनल रीजनिंग और क्रिटिकल ठिंकिंग रखने लायक बन सकते हैं उनको पहले हैंड़ पिक करना तो उनको पहले कुछ लोगों को उठाना उनको अपनी पद्दती सिखाना अपनी तरह सोचना पहनना विचार करना खाना पीना सारा सि कि भी आपको किस के जैसा होना है कैसे सोचना है कैसे विचार करना है तो कुर्सी पर बैठने से लेकर के सिगार पीने तक हैट पहनने से लेकर के शर्ट और टाई और शर्ट आई के शर्ट के बटन यहां तक यह भी स्विकार नहीं था कि कॉलर के भी जो दो नोड रहते हैं वो भी कैसे आधा और एक सूत्र उपर नीचे उड़ सकते हैं, उधर भी बटन देना पड़ेगा, तो उधर भी बटन दे करके उसको भी फिक्स किया गया, टाई थोड़ी भी बाहर नहीं जानी चाहिए, उसको भी अंदर गुसेडा गया, पूरी तरह से अंडर सूटिंग य और पूरी तरह से बंद, तयार, सेटल्ड वॉक का एक स्टाइल होना चाहिए, आपको चलना इस तरह से आपका उठना, बैटना और आपका बात करने का धंग ऐसा होना चाहिए, तो ये एक पूरा मैनरिजम लेकर के आया गया पूरे वाल्ट लेपल पर, क्योंकि माना गया कि इनको सिविलाइजड बनाना है, इसी तरह से सेंट्रल अमेरिका की आदिवासी समाज को भारत और अनेक फ्रीकी, एशियाई और साउथ अमेरिकी देशों के लोगों को सिविलाइजड करने के नाम पर साशन किया गया, उनका सोशन भी किया गया, इतनी बात समझ में आई तो यह that was the idea, उनको लगता था कि क्योंकि हम पहले सिविलाइजड हो गए हैं, हम पहले समझ गए हैं human की worth, human की value, तो हम ही better manner में इन लोगों को ठीक कर सकते हैं, हमारा जाय तो बनता है, क्योंकि देखिए industrial revolution जो था वो अकेले तो आगे बढ़ नहीं सकता था, इसके वज़ा से पूरी तरह से अवगत करा दें और आपके प्रति उन्हें highly स्वामी भक्त बना दें, उनको इतना गौरवानवित महसूस करा दें कि आप तो स्वयम ईश्वरी के रूप के में उनके सनमुकों प्रकट हुए हैं, तो वो फिर बहतर आपकी needs को सर्व कर सकते हैं, क्यों तो इसलिए यूरोपियों के द्वारा अकेले तो टेका ही नहीं जा सकता था, सर्वाइव नहीं किया जा सकता था, क्योंकि mass production करने हैं, तो उसकी ये foundation ही थी कि आपको mass markets चाहिए, आपको mass scale पर raw material चाहिए, और यूरोप के वो छोटे-छोटे मुल्क अपने स्थर पर अकेले य चाहिए, कोई moral rights भी चाहिए, तो आपके thinkers, आपके philosophers, आपके writers ने आपके द्वारा की जा रहे हैं, इस colonialism को इस दूसरे देशों में जाकर के किया रहे कबजों को जबर्दस्त धंग से समर्थन दिया और thoughts develop किये कि ये जो हम आएं हैं आपके मुलकों में, you have to be thankful, हमने आपको railway देना है, हमने आपको विकास दिया, बिजली दी, विद्योती करन दिया, हमने आपको loin order, संस्थाएं, लोकतंतर की पदतियां दी, हमने आपको सिखलाया की समानता कैसे आती है, equality से कैसे शाचन किया जाता है, हमने absolute kingdom systems खत्म कराए और जनतंतरिक राज्यस थापित करे, हमा expeditions को अपनी writings के वाया support करते तो literature भी वैसा ही develop हो रहा है, religion का भी form वही होगा, that is the protestantism, वो भी इन तरह के thoughts को support करेगा, कि वही प्रकृति का exploitation अगर आप कर रहे हैं, तो आप एक तरह से प्रकृति को develop कर रहे हैं, okay, आपको उसे nurture करना है, यह जंगलात इलाके, यह untamed बहती नदियां जो आहर बार अकाल भी लाती हैं और बाड़ भी लाती हैं, पक्का करिए इनको, regulate them, grasslands develop करिये, खुबसूरत भेड़ वक्रियां चरती हो तो बहतर लगता है, जीने लायक स्वर्ग बना दीजिए, तो अक्सर हम लोग वहां जाते हैं, एरोपी देशों में तो हम कि एक सेकंड में कहते हैं, किसको देखके कहते हैं, तोड़े से घास के मैदानों को और पहाडों को, साफ सुतरी सड़कों को हम देख करके कह देते हैं कि यह स्वर्ग है, विचार हमारा स्वर्ग का सीन ऐसा ही है, कि स्वर्ग जहां कहीं होगा, बिलकुल ऐसा ही है, क्योंक बहती है जैसे कि ग्यान की नदी गंगा बहती है और जो ग्यान की नदी गंगा में डुपकी लगाता है वह पावन होता है वह पवित्र होता है स्वर्ग वही जा सकता है और जो ग्यान की नदी गंगा में अपने जीवन में ही डुपकी लगाता रहे वह वैसे ही पावन और प कह दिया गया कि इनके पास reasoning नहीं है यह अभी critical thinking नहीं रखते हैं तो यह अभी fully human नहीं है human होने की एक definition आ गई कि लिए लाइन आप पंजाबी में भी सुनेंगे भारत में भी बहुत तेजी से फैली कि यह था बंदा ही नहीं है जड़े बंदे सोचनदी शमता ना हुए जड़े बंदे नूँ अकल ना हुए एक आदा बंदा यह सीधी लाइन आप एक नहीं है नहीं की पता है आप कहेंगे कि यह तो बहुत पुराना कंसेप्ट है भारत में भारत में तो यह बहुत पुराना कंसेप्ट है बंदा सिंग बहादर के नाम से जुड़ी हुए कहानी है यह कि जो धर्म से चलता है जो धर्म के आधार पर विचार करता है जो वेल र reasoning, यह concept of rationality, logics, वो आधार बनेगा, exploitation का, वो एक डिफरेंट चीज है, हमें उसके बारे में पढ़ना है, आईवाज समझ में, so that is a concept, तो reason became the defining feature of the human world, इस दौर में human world का defining feature कौन बना, reason, okay, reason है, तो चीज है, reason नहीं, तो चीज नहीं, तो हम सीधी-सीधी बात पूछते हैं, तरक बताओ, अपनी बात के पीछे को, कारण बताओ, प्रूफ करो, हाना, प्रूफ करो, तो mathematics में भी आप देखते होंगे, last में हम लिख देते हैं, hence proved, left and side, right and side, यह, तो proof, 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 यह सारी चीज़ें, laboratory में भी आप जाएंगे, physics में, chemistry में, तो at the end आपको यह आएगा, कि इसको यह proof करना है, आपने, okay, और जो system of justice है, उसमें भी यही होता है, कि आप proof करें, आप सिद्ध करें, आप स्थापित करें, कि भई इसने कोई crime किया है, तो किसी भी तरह से आपने दोर था enlightenment का, इतनी बास समझ में आई, यह एक बड़ी वज्ञानिक करांती नहीं थी क्या, it was a very very big revolution in the field of science, क्योंकि इस समय में नए apparatus, नए tools, नए weapons, नए equipments बनेंगे, और इनी equipments, इनी tools, इनी weapons की वजह से नए तरह के समी करन बनेंगे, यानि कि नए तरह से व्यापारिक स मंद विक्सित होंगे, long route trade practices होंगी और पूरा विश्व इस से प्रभावित होगा, केवल ये विचार, ये धारणाएं, उन छेत्रों तक सीमित नहीं रहेंगे, जहां पर ये विक्सित होई, ये पूरे विश्व को प्रभावित करेंगी, क्योंकि पूरा विश्व इस समय ये रौफ के संपर्क में आ रहा था, और उसका कारण व्यापार था, तो इसकी वज़ा से ये सोच, ये धारणा पूरे विश्व तक पहुंचेगी, सारा विश्व इन विचारों से प्रभावित होगा, तो विश्व भर में आपको एक परिवरतन नजर आएगा, तो जो आ ये वज़ा से आई है, ये एक तरह का complete transformation था society का, जिसकी वज़ा से ये modern element, ये modernity जो आप experience करते हैं, ये आई और वो transformation का basis ये events थे, जो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, बता रहा हूँ, इन्हों ने संबंदों को बदल दिया, अब आप हो सकता है, अपने घरों में कोई ऊपज नहीं खाते, आप अपना कोई ऐसा व्यवसाय कार्य करते हैं, जिससे होने वाली आमदनी से, आप किसी ऐसे मनुश्य से दूध उपलब्द कर्वाते हैं, जो केवल दूध का कार्य करता है, और कोई किसान सिरफ खेती करता है, कोई सिर्फ और सिरफ इंडस्ट् बदले हैं, resources का use बदला है, nation को organize करने के तरीके बदले हैं, wealth को accumulate करके, उसको distribute करने के तरीके बदल गए, यह सारी परिवर्तन इस दौर में आए है, science और reason यहाँ पर supreme हुई है, आई बास समझ में, अब हम अगले concept को समझते हैं, that is the political revolution, that is the French revolution, the French revolution, देखिये, हमने जब enlightenment के बारे में पढ़ा, तो हमारे दिमाग में यह चीज़ अब settled है, कि reason जो है, human world का defining feature हो गया, इस बात का क्या अर्थ होगा पलग, reason, human world का defining feature होगा, what do you mean by that, इसका अर्थ यह निकलता है, कि अब तक जो चीज़े, human world को define कर रही थी, वो displace हो जाएंगी, reason उसकी जगा ले लेगा, और वो कौन सी चीज़े, human world को define कर रही थी, जैसे कि nature, प्रकृती, आप पर hawk, wreck करती है, यानि कि आपको प्रकृती के ही अधीन रहना है, आप प्रकृती को परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, है कि नहीं, नेचर जैसा decide करेगी, वैसा survive करिये, sustain करिये, so that concept of nature, the concept of religion, the concept of feudalism, divine act of God, तो यह divine act of God, the system of religion, the concept of nature, यह displace हो जाएंगे center से, जो कि center में human world के आ गया है, reason, और फिर जब reason आ गया है, तो यह reason, human के अंदर, यह attitude of mind डेवलप भी करता है, और human के द्वारा ही attitude of mind डेवलप होता है, reason की खासियत है, यह दो process करता है, एक तो यह आपके अंदर, आपके mind में कैसा attitude डेवलप करता है, ओके, और इस attitude से ही आप फर्दर और डेवलप होते चले जाते हैं, और वो कौन से attitude of mind हैं, that is secularism, that is scientific system, तो secular approach, religion displaced होगा, secular approach उसकी जगा लेगी, आज़ बस समझ में, divine act of God replace होगा, scientific phenomena उसकी जगा लेगे, नेचर का वो concept displays होगा, humanistic aspect उसकी जगा लेगा, तो यह नए attitude of mind अब existence में आ जाएंगे, इन attitude of mind की वज़ा से ही, human के context में नए ideas डेवलप होगे, और human खोद ही in attitude of mind से benefited भी होगा, ऐसे विचारों के तहत अब समाज settled है, कर दो झाल लूड़न झाल झाल